गांव की कहानी कोई बोलना नहीं चाहता है, लोगों को लगता है रिस्क। अब उसी जगह पे देखो ओटीटी में भी पंचायत चल गई।
तीन फिल्में आपकी जिन पे हम बात करेंगे। एक तो I am kalam जो आप अभी आप जिक्र भी कर रहे थे।
एक बच्चा मिला था मेरे को कलकत्ता से भुवनेश्वर की ट्रेन में, जिसके साथ टॉयलेट में मैंने तीन चार घंटा गुजारा था।
अच्छा। दूसरी फिल्म है आपकी Jalpari, इस पे मैं ज़्यादा देर ठहरूंगा।
मैं एक एड शूट के लिए हरियाणा गया था, छोटे से गांव में, और उस पॉन्ड में पांच फीटस
अच्छा।
तैर रहे थे।
kadvi hawa, Sanjay Mishra हैं इसमें।
मैं संजय भाई के पास गया, मैंने बोला कहानी ये है, डेट ये है, पैसे नहीं है।
हाँ। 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 तीन बहुत कमाल की फिल्में हैं, kadvi hawa, Jalpari और I am kalam. और इसे बनाने वाले आज हमारे साथ हैं Nila Madhab Panda। पर आज हम लोग इन तीन फिल्मों पर बाद में बात करेंगे, उनसे पहले बात करेंगे उनकी एक सीरीज़ आ रही है और उस सीरीज़ का Sony Liv पर 9 अगस्त को सीरीज़ आ रही है। उस सीरीज़ का नाम है The Jengaburu Curse। कैसे हैं आप नील जी?
बहुत बढ़िया।
पहले तो ये बताइए कि मैं एक वो था कि इसको बोला जा रहा है CliFi थ्रिलर series है ये, तो ये मुझे पहले ये खोलिएगा कि ये CliFi थ्रिलर सीरीज़ क्या है और ये फिर ये सीरीज़ किस बारे में है, Jengaburu Curse।
सो, इसके ऊपर काफ़ी चर्चा रही कि क्या करें, कैसे इसको प्रोजेक्ट करें, because uh, एक तरीके से कहानी, ट्रीटमेंट, uh, मैं कहूँगा कि ये क्लासिक थ्रिलर नहीं, थोड़ा सा एक extra ordinary fast running thriller है, ठीक है।
हाँ।
और मुद्दा जो है हर चीज़ों पे, जो उसकी सबटेक्स्ट है, वो रिलेट करता है प्रेजेंट टाइम, दुनिया की अभी की समय के साथ, बट कहानी शुरू होती है एक लेजेंड से। तो जब उसकी हमने सोचा कि क्या जोनर है ये, ऐसे बात करते करते हमको खुद को समझ में नहीं आया जोनर क्या है।
हम्म, हम्म। हाँ।
बोला यार, किसी ने उठा, उनका जो क्रिएटिव हेड है, उन्होंने कहा कि देखो बड़ा मज़ेदार लग रहा है, क्लाइमेट चेंज के ऊपर बड़ा मज़ेदार कहानी दिख रहा है।
अच्छा। हाँ।
तो सडनली से बात करते करते उन्होंने ही कहा कि ये तो क्लाइमेट चेंज फिक्शन हो गई ना, तो ये CliFi थ्रिलर कहते हैं हम उसको।
अच्छा। CliFi।
It's almost you can say a new genre, but वो न्यू जॉनरा का भी फ़ायदा ये मिल सकता है क्योंकि रोज़ सुबह आपकी एक ही मुद्दा बात होती है, क्लाइमेट चेंज।
हाँ। हाँ, हाँ।
आज वहाँ बाढ़ आ गई, कल दुनिया की मतलब ह्यूमन हिस्ट्री में सबसे ज़्यादा हीट इस बार हुई, कहीं पे ग्रेन्स की कमी, कहीं पे ड्रट की ड्रट हो रही है, कहीं पे सी लेवल राइज हो रही है।
हम्म।
तो मेरे हिसाब से ये ऑलमोस्ट एक ट्रेंड सेटर हो जाएगी कि, कि CliFi के ऊपर सब बातें करें, बनाएं। और उसकी इम्पैक्ट बेसिकली हम भी ये चाहते थे कि हमको एक सिंपल थ्रिलर के हिसाब से ना देखें, बिकॉज़ कहानी हर वो मुद्दे की है जिससे हम जीवित रहते हैं। एक सिंपल सी कहानी है Jengaburu Curse, मतलब जेंगाबुरु एक पहाड़ है। हमारी जितने मैं मैं मानता हूँ कि जितने मीत और जितने कहानी और जितने आ, क्या कहते हैं लेजेंड होती है, ये सब एक सच्चाई से आती है।
हम्म।
चाहे कोई रिवर की हो या कहीं पे मंदिर बना है या कोई पहाड़ के ऊपर हो, ऐसे ही एक लेजेंड होती है इन ट्राइबल्स की, जो राजा मानते हैं अपने पहाड़ को, भगवान जैसे पूजते हैं।
हम्म।
अचानक किसी ने किसी को पता चला कि उसके नीचे कुछ प्रेशियस मेटल है, वो आता है उसको ख़त्म कर देता है। इतनी सिंपल सी बात होती है, बट ये बहुत कॉमन कहानी है।
हम्म।
और ये सच्चाई दुनिया के अफ्रीका से लेके यू नो युगांडा से लेके ईस्ट एशिया, ऑस्ट्रेलिया, हर जगह यही चलती है।
हम्म।
मैंने कहा उसके बाद होता क्या है?
अच्छा।
और सिंपल थिंग, ये सब होता है बिकॉज एक ग्रिड की वजह से।
अच्छा।
देखिए माइनिंग ये हो, हम कितना भी बोले हो तो आप रोक नहीं सकते, बिकॉज आज जब यहाँ बैठे भी है ये सारा मटेरियल माइनिंग से ही आई है।
हम्म। हम्म।
So you can't stop mining. But एक कॉर्पोरेट की ग्रिड कहाँ तक जाती है, एक रिच आदमी की ग्रिड कहाँ तक जाती है, या फिर एक ग्रीडी देश की ग्रिड कहाँ तक जाती है, जिसका कर्ज हम अभी भुगत रहे हैं।
हम्म। अभी भुगत रहा। इसमें ना मैं ट्रेलर देखा जब मैंने, तो मुझे एक बड़ा इंटरनेशनल प्रोजेक्ट जैसी फील आई इसमें। तो ये क्या है, इसका कुछ नॉर्थ कोरिया से कनेक्शन है या फिर कुछ उसमें बोलता भी है वो नॉर्थ कोरिया को लेके कुछ, या अन्य कुछ इंटरनेशनल कई कई जगहों पे शायद शूट भी हुई है, तो वो क्या कनेक्शन है इसमें?
इसमें इंडिया शूट हुआ है, लंदन शूट हुआ है, कहानी नॉर्थ कोरिया म्यांमार तक जाती है, ठीक है।
हम्म। हम्म हम्म।
एक बेसिकली इंटरनेशनल डील है,
अच्छा।
जो इंटरनेशनल डील के लिए मेरे इसकी पहला एक टैगलाइन था कि उड़ीसा के गांव में क्या होती है और लंदन स्टॉक एक्सचेंज फॉल होता है।
अच्छा।
So that's how we are connected, the world is connected, economy is connected, greed is connected, ठीक है।
हाँ हाँ हाँ।
In a similar step Orissa की एक छोटी सी गांव में ऐसा क्या है जिससे एक यूके की बिलियनियर और नॉर्थ कोरिया को फर्क पड़ता है।
ओके।
ये इतना बड़ा कहानी है।
ओ, वो बहुत मतलब काफ़ी लम, बड़ा कैनवास है इसका।
बाकी तो टिकट काट के दिखाऊंगा मैं। <laughs>
<laughs> ठीक है, 9 अगस्त को लोग हम हम वो सब देखेंगे। Sony Liv पर आ रही है सीरीज़। जैसी फिल्में आप बनाते हैं या जैसा कंटेंट आप प्रोड्यूस करते हैं, इसमें एक मतलब मुझे पर्सनली एक खतरा नज़र आता है, क्योंकि आपकी जितनी फिल्में हैं कुछ ना कुछ उनका सोशल कॉज होता है। तो इसमें एक बड़ा खतरा ये होता है कि आपको एंटरटेन भी करना है और ऐसा भी ना लगे कि बोझिल भी ना हो फिल्म, तो इस बैलेंस या जब आप बना रहे होते हैं फिल्म या लिख रहा होता है जो कोई जिससे आप कहते हैं या ख़ुद भी आप जुड़े रहते हैं लिखने के प्रोसेस से, तो क्या ये चीज़ आपके दिमाग में होती है, ये ख़तरा महसूस होता है कि ये बैलेंस कैसे बनाना है कि ये एंटरटेन भी करे लोगों को और आपका कॉज भी बचा रहे?
देखिए, खतरा महसूस तब होती थी, सच बताएं तो, जैसे I am kalam, ठीक है, आप एक छोटा सा बच्चा गांव से आता है ढाबा में, उसको इतनी सी बात है कि उसको पढ़ाई करना है।
हाँ। अच्छा। हम्म। हाँ।
अब जब आप वो फिल्म बनाओगे, You know, जब आप देखते हो इतने बड़े बड़े देश में फिल्म बन रही है, सौ करोड़ दो सौ करोड़ धंधा कर रही है, वहाँ पे आप एक बच्चे की कहानी लेके आओगे, आप बोलोगे मैं इसको लेके फिल्म बनाऊंगा, तो, तो आपको लोग बेवकूफ़ बोलेंगे ना।
हाँ, हाँ। हाँ, हाँ। हाँ।
इवन उसको बनाने के बाद भी जब लोगों को दिखाया, लोग बोलेंगे कोई छोटा मोटा टेलीफिल्म है, इधर अवार्ड मिलेगा, घर रख ले। भैया मैंने घर द्वार बेच के थर्टी फाइव एम एम में इतने एम्बिशियस फिल्म बनाया, लोगों को लगा कि क्या है ये। हो खतरा है कि उस फिल्म फाइनली प्रूव हुआ कि देश की एक ट्रेंड सेटर फिल्म थी।
हाँ, हाँ, हाँ।
लोगों को इतने पसंद आया कि आज भी तेरह साल के बाद I am kalam की जिक्र होती है। इस पे खतरा नहीं था, इस पे खतरा नहीं था, इसलिए हाँ राइटिंग डिफिकल्ट थी, ठीक है, मेकिंग डिफिकल्ट थी।
अच्छा। न्यूटन वाले जो मनीष तिवारी से जुड़े रहे।
आ, मयंक तिवारी ने लिखे हैं, ठीक है।
मयंक तिवारी, हाँ सॉरी, हाँ मयंक तिवारी।
आ, उससे पहले कई सारे लेखक ट्राई किए, बट वो अच्छे लेखक थे, लेकिन क्रैक करना मुश्किल था, because एक एक नया जॉनर की जब कहानी आप बोलना चाहते हो ना, वो थोड़ा सा आपके ट्रीटमेंट और स्टाइल में बड़ा दिक्कत आती है, ठीक है।
हाँ, हाँ। हम्म। अच्छा।
और आ, मेरे रिसर्च काफ़ी थी ऑलरेडी, तो आ, उसमें दिक्कत नहीं आई। खतरा इसलिए नहीं था क्योंकि इतने डार्क स्टोरीज दुनिया में हैं। सिंपल सी बात होती है, एक बेटी लंदन में पढ़ती है, एक लड़की, उसको पता चला उसका बाप मिसिंग है चार दिन से, वो भुवनेश्वर आती है बाप को ढूंढने के लिए।
हम्म। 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 हम्म, हम्म।
अब वो अनफोल्डिंग होती है कहानी, which goes to so dark.
हम्म। हम्म, हम्म।
तो इसके ट्रीटमेंट करने के लिए मेरे को बड़ा मजा आया, because you had a very wider scope story.
हम्म। अच्छा, ये कैसे डिसाइड करते हैं आप लोग कि अब आपने मुद्दा छेड़ दिया कि इसका ट्रीटमेंट इस तरह से रहेगा, या फिर चूँकि आपके हाथ में क्या होता है ना कि पूरी फिल्म तो बनने के बाद ही पता चलती है ना कि जब जब एडिट टेबल पे जाती है फिर वो कटती है, उसके पहले तो ये तो बड़ा लगता होगा ना कि यार जो सोच रहा हूँ वैसा ट्रीटमेंट हो पाएगा। ये कैसे डिसाइड करते हैं आप कि इस फिल्म को इस खांचे के ट्रीटमेंट में रखना है, इस फिल्म को इस खांचे के ट्रीटमेंट में रखना है?
ये ये रिस्की मामला होती है।
रिस्की मामला इसलिए होती है कि आप एक पहले कहानी है, मेरे कोई कहानी बताना है कि ये पहाड़ है, पहाड़ चला जाएगा, गांव वाले ख़त्म हो जाएंगे, कोई आदमी पैसे ले लेगा, एक विलेन है जो मार मोर के वो बड़ा आदमी बन जाएगा।
हम्म।
अब इस कहानी को मैंने कितने तरीके से बताऊँ, ट्रेजेडी के हिसाब से बोलूँ, पॉलिटिकल स्टोरी बनाऊँ,
हम्म, हाँ, वही।
वार फिल्म बनाऊँ या थ्रिलर बनाऊँ।
हाँ। हाँ।
वो थ्रिलर से भी ऊपर इस बार ये हुआ, <clears throat> मैं उस कहानी की सबटेक्स्ट है, पहाड़, जंगल, पेड़, ये कैरेक्टर्स हैं, उसकी कहानी आप कैसे बोलोगे?
हाँ। जंग, हाँ। हाँ। हाँ।
तो इसलिए इस बार ट्रीटमेंट में जब बैठे ना, हम बोले इसको एक, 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 एक करेक्ट, जैसे आपने कहा कि बड़ा इंटरनेशनल लग रहा है, एक डार्क समवेयर, एक डार्क क्लासिकल थ्रिलर जैसे उसको ट्रीट किए कि it's not, it's not like a very sort of, जिसे कहते हैं कि कमर्शियल स्पेस की फास्ट हीटिंग, ऐसा नहीं है।
हाँ। अच्छा। हम्म।
There lot of logic goes into and there lot of reality, because मेरे सिनेमा जैसे आप देखे हैं, मैं कोई एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी अनरियल चीज़ें ला के नहीं घुसाता हूँ, या मेरे इवन एक्शन है, almost every episode has a action scene.
हम्म। Hmm.
Episode आप सिक्स सेवन पे जाएंगे तो फुल ऑन एक्शन है, but it's still very real action because there are tribals involve in it, there jungles, you know.
हम्म। hmm. hmm.
So उसकी फायदा लिए हैं, बट ट्रीटमेंट जहाँ तक बात आती है कि पहला चीज़ है वो थ्रिल महसूस होनी चाहिए, लोग फील करना चाहिए, तब जाके मेरे कैरेक्टर घुसेगा।
हम्म।
और सीरीज में क्या होती है, सीरीज में एक बहुत बड़ा, आप जैसे सिनेमा से सीरीज की अंतर, लॉन्ग फॉर्म में क्या है, आप कैरेक्टर जब तक नहीं पकड़ेंगे ना, आप कहानी नहीं बोल पाएंगे।
क्योंकि पूरा
सिनेमा एट टाइम स्टोरी में खड़ा हो जाता है,
हाँ, इसमें पूरा दसों उसमें कैरेक्टर आर्क बदलता हुआ दिखेगा, सब चीज़ें होंगी, है ना?
बहुत तकलीफ होती है। आप आज जब कहानी लिखते हैं यार दस मिनट में ये कैरेक्टर यहाँ पहुंचा है, फिर आप बीस मिनट में, क्योंकि ऑडियंस के पास ना पाँच मिनट में दस और शो है देखने के लिए।
हाँ, हाँ। हाँ। हाँ, हाँ।
They can change the show, they will not wait for your, you know, they they don't have that patience, because हाथ में फोन में दस प्लेटफॉर्म है, उसको दस मिनट में बोर लगेगा तो क्या करेगा वो?
हम्म।
So it becomes very, you know, जैसे आपने कहा, it's become very risky as a maker.
hmm.
And ये मेरा पहला डेब्यू शो है, सो इसलिए इतने मतलब रोटी बेलना पड़ा इसके लिए।
हाँ।
<laughs> जो हम सिनेमा से आते हैं, सिनेमा की ग्राफ मालूम है अपने को, it's whole new art, but better part ये है कि it's a great form of story telling.
हाँ, हाँ। हाँ।
आप रुकते नहीं हो, आपके पास रिस्क नहीं है, आप मजे से जो खेलना है खेल सकते हो, as long as you keep audience on their toes.
हाँ, मतलब इसमें वो खतरा नहीं रहता है कि आपको दो ही घंटे में कहानी ख़त्म करनी है, आपके पास पूरा स्पेस है, टाइम है, आप किरदारों को और ज़्यादा अनफोल्ड, उन पे और परतें चढ़ा सकते हैं, आगे खोल सकते हैं, है ना।
करेक्ट.
आ, आपकी जितनी फ़िल्में देखेंगे उनसे कोई ना कोई, जैसे मैं अभी शुरुआत में बात कर रहा था तीन फ़िल्मों की, उन पे भी हम आगे आएंगे, पर आपकी जितनी फ़िल्में देखेंगे सब कुछ ना कुछ, कोई चाइल्ड लेबर है, कोई फीमेल फर्टिसाइड है, कुछ अलग-अलग तरह के अ, उस पे, जैसे kadvi hawa, वो क्लाइमेट चेंज, इन सब मसलों पे है। तो आप ऐसा क्या आपको हिट किया कि आपने सोचा कि इसी इन्हीं सोशल कॉज पे ही फिल्म, जैसे नॉर्मल फिल्में भी बनती हैं, लोग बनाते हैं बहुत, जैसे फैमिली ड्रामा बनते हैं, अच्छे फैमिली ड्रामा बनते हैं बहुत सारे, लेकिन आपको क्या ऐसी सूझी कि आपने सोचा कि ऐसा ही सिनेमा बनाना है? क्या हिट किया? कोई वैसा इंसिडेंट था या कोई ऐसी फिल्म थी, या आप उड़ीसा से ओडिशा से जब दिल्ली की ओर आ रहे थे उस समय कुछ हुआ, क्या हुआ ऐसा?
देखिए, बहुत सिंपल सी बात है कि आप जब एक गांव में, छोटी सी गांव में ग्रो करते हो ना, आप सब कुछ छूट जाती है लेकिन घर कभी नहीं छूटती, गांव कभी नहीं छूटती, ठीक है।
हम्म।
और गांव में एक इंटरेस्टिंग चीज़ से पैदा हुए कि हर आदमी के पास एक कहानी होता है, चाचा, भतीजा, गांव वाला, इस बस्ती उस बस्ती, मछुआरा बस्ती, हर जगह पे कहानी थी।
हम्म।
तो एक आदत सी बन जाती है। वो बचपन से ये था कहानी तो बोलना है, किस फॉर्म में बोलना है तब पता नहीं था।
हम्म। हम्म।
अब जब ग्रेजुएशन में फेल फुल हो गए तो दिल्ली आए तो पता चला ऐसे भी बोला जा सकता है। जब बोलना शुरू किया, ये हमेशा से था कि मेरी, हमारी जो कहानी है उसको बोलना ज़रूरी है।
हम्म।
और यहाँ पे ऐसा हो गया, आप देखिएगा तो गांव की कहानी कोई बोलना नहीं चाहता है, लोगों को लगता है रिस्की है, लोग नहीं देखेंगे।
नहीं। हाँ।
अब उसी जगह पे देखो ओटीटी में भी पंचायत चल गई, पंचायत हर कोई देखा देश में।
चल गई। हाँ, हाँ।
इसका मतलब गांव की कहानी कोई दिखी नहीं, मतलब मिल ही नहीं रहा है।
मिल नहीं रही, हाँ।
इधर हम छोटी शहर, मतलब कानपुर लेवल की, मेरठ लेवल की शहर की कहानी कहते हैं, या फिर कलकत्ता मुंबई की कहानी कहते हैं।
हाँ।
तो मुझे लगता है it's not only, and also by birth मैं उन कहानियों में जुड़ा हुआ हूँ, तो मेरे लिए बहुत आसान होती है वो कहानी बोलना, because वो मैं महसूस कर पाता हूँ।
हम्म, हम्म,
तो मुझे आप सडनली बोलेंगे कि मेरे को तो मुंबई स्लम की या मुंबई अंडरवर्ल्ड की कहानी बोल बोलेगा, डिफिकल्ट हो सकता है। एज अ फिल्म मेकर मैं कर सकता हूँ, बट वो दिल नहीं रहेगी इतना जितना मैं गांव की कहानी और ऐसे ट्राइबल्स की कहानी बोल सकता हूँ।
हम्म, हम्म, हम्म।
बट वो लार्जर वर्ल्ड में जिया हूँ तब जाके, बिकॉज इतना इन्वॉल्वमेंट अलग-अलग देशों में रहा है, तब जाके मैं I could pin point and what happens with with tribal people और mining, I can tell the story easily.
मतलब अलग-अलग देशों में रहे हैं आप?
हाँ, मैं काफ़ी देशों में काम भी किया हूँ। मैं न्यूयॉर्क में काम किया हूँ, लंदन में काम किया हूँ, फिल्म में ही जी।
अच्छा, जैसे किस फिल्म में या फिर फिल्म में? अच्छा, आ, चलिए वो समय नहीं है अभी, वरना मैं उस पर भी बात करता। तीन फिल्में आपकी जिन पे हम बात करेंगे, एक तो I am kalam, जो आप अभी आप जिक्र भी कर रहे थे कि उसका अब आज भी लोग जिक्र करते हैं।
कैसे सूझा ये आइडिया कि, अम, और चाइल्ड आर्टिस्ट जब आप कोई लेते हैं अपनी फिल्म में तो ये भी एक बहुत सारे हम रिस्क की बात कर रहे हैं, भी एक रिस्क कैसे, मतलब उनके साथ काम करना कितना टफ होता है, कितना आसान होता है, क्योंकि बड़े को तो आप समझा देंगे एक बार वो समझ जाएगा, वैसी चीज़ें करेगा वो, पर चाइल्ड आर्टिस्ट के साथ ये तो समस्या होती होगी, उन्हें उनसे कैसे डील करना है, और ये कैसे फिल्म कैसे सूझी ये I am kalam आपको?
मैं एक डॉक्यूमेंट्री कर रहा था स्टोलन चाइल्डहुड बोल के, उसकी प्रोड्यूसर थे बारबरा ब्रोकली जो जेम्स बॉन्ड की प्रोड्यूसर हैं।
अच्छा, हाँ, हाँ। हाँ, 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 हाँ।
तो अमेरिकन डायरेक्टर आए यहाँ रॉबिन रोमानोव, जो एक कैमरामैन ढूंढ रहे थे, तब मैं कैमरा करता था, तो उन्होंने मेरे को लेके गए एंड मैं स्टार्टेड वर्किंग।
हम्म।
Then almost हर स्टेट में इंडिया में, दूसरे देशों में भी काम किए, पर यहाँ पे काम किया। उसमें से एक बच्चा मिला था मेरे को कलकत्ता से भुवनेश्वर की ट्रेन में, जिसके साथ टॉयलेट में मैंने तीन चार घंटा गुजारा था।
अच्छा। टॉयलेट में?
एक छोटी सी टॉयलेट में, बिकॉज उसके पास टिकट नहीं था तो पुलिस पकड़ लेता बोल के एक टॉयलेट में बंद करके वो छुपा हुआ था, डरा हुआ था, वो उतर नहीं पाया एक स्टेशन में।
अरे।
तो उसके बाद रुक गया। तो उसके साथ बात करते करते देखा, there was spark, there was spirit उस बच्चे में थी, उसको कोई दुनिया में नहीं रोक सकता। पूछोगे, जैसे आप जाओगे कोई भी बच्चे को पूछोगे तो वो चाहे स्लम में है या चाहे आई ए एस ऑफिसर का बेटा है या हम आपके बच्चे हैं, बच्चों के लिए क्या है, वो अपने कौन सी संसार में, जैसे हम बोलते हैं ना हमारी औकात और प्रेजुडिस होती है ना, ये उसके लिए नहीं है।
हाँ। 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 हाँ।
सिर्फ वही स्पिरिट मैंने देख के उसको इंस्पिरेशन लेके मैं ये फिल्म बनाया कि वो एक दिन प्रेसिडेंट बनना चाहता है, वेरी सिंपल।
हाँ। हाँ, हाँ, हाँ।
तो तब बाकी सारा ड्रामा प्लॉटिंग में जाके सेटअप किया, बट सिर्फ और सिर्फ वो बच्चे की स्पिरिट को कहानी में लेके आया।
अरे वाह, क्या बात है। मतलब एक अ, वही आप कह रहे थे ना, कहीं भी जाओगे तो कुछ ना कुछ कहानी मिलती ज़रूर है आपको। दूसरी फिल्म है आपकी जलपरी, इस पे मैं ज़्यादा देर ठहरूंगा क्योंकि आ, जलपरी ऐसी फिल्म है कि ना बड़ी स्क्रिप्ट में बहुत ज़्यादा सेंसिटिविटी है, बहुत संवेदनशीलता है आ, इस स्क्रिप्ट में, क्योंकि ये भ्रूण हत्या का विषय है। तो अब आप इसका क्यों, ये कहाँ से सेंसिटिविटी आती है आप में और स्क्रिप्ट में कैसे वो आप भरते हैं? आप ये कह सकते हैं कि राइटर ने लिखी है, स्क्रीन प्ले वैसा लिखा गया है, पर अंत में एक फिल्म डायरेक्टर की फिल्म होती है, तो यहाँ पे <laughs> ये वाला जवाब नहीं चलेगा, स्क्रीन प्ले वैसा लिखा गया। आप इस पे क्या सोचते हैं, कैसे वो आई उस फिल्म में जलपरी में?
देखिए, एक तो स्टडी होती है कि दो हज़ार एक में जब सेंसस की डेटा आया और उस समय पे सब चौंक गए कि female to male ratio is is falling down in India.
हम्म। हम्म, हम्म, हम्म।
तो ये तो चौंकने वाली बात थी कि इससे देश में ये होगा वो होगा, बहुत सारे बातचीत हुई।
हम्म।
बट मेरे लिए शॉकिंग ये था कि बट उसको लेके मैं डॉक्यूमेंट्री बनाया, अवेयरनेस फिल्में बनाया। उस समय पे मैं काफ़ी टाइम दिल्ली में आ, हुआ करता था। <clears throat> मैं एक एड शूट के लिए हरियाणा गया था,
अच्छा।
छोटे से गांव में, और उस पॉन्ड में पांच फिटस
अच्छा।
तैर रहे थे,
ओह, पांच भ्रूण तैर रहे थे अगर आप बताएं।
डेड फिटस, भ्रूण मरे हुए, एंड एक में दो कुत्ते खा रहे थे।
हाँ। ओह।
वो इतना डिस्टर्ब किया कि कई दिन तक ऐसे बुरे बुरे होती है ना सपने आते हैं, डार्क सपने आए, you know.
हाँ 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 हाँ।
मैंने बोला यार ये कहानी बिना बोले तो रह नहीं सकता।
हम्म।
पूरी कहानी उस वहीं से शुरू हुई।
हम्म।
उसको फिर एक प्लॉटिंग किया कि एक फैमिली दिल्ली में रहते हैं और वो गांव जाना चाहते हैं, and there is a secret pond, ऐसे करके कहानी को बिल्डअप किया।
हम्म। हम्म। हम्म।
बट क्या होती है as a story teller no, जो चीज़ें आपके पास रह जाती है और आप डाइजेस्ट नहीं कर पाते हो, रह नहीं पाते हो, उसको बोलना पड़ता है। तो ये हो कहानी।
ये फिल्म आपकी ऑस्कर, डायरेक्ट ऑस्कर एंट्री थी ये?
ये नहीं, ये मेरा कालीरा होती तो यस्टरडेज पास्ट लास्ट फिल्म वो लॉन्ग लिस्ट पे गया था, जिस समय पे वो सूर्या की भी जो फिल्म गई थी तो ऑस्कर लॉन्ग लिस्ट में थी।
हाँ। अच्छा अच्छा। हाँ हाँ हाँ। ये ये नहीं गई थी जलपरी, नहीं जलपरी नहीं गई।
ये नहीं गई थी, नहीं।
अच्छा, ये इंटरनेट पे ऐसा मौजूद है कि ऑस्कर में गई ही ये फिल्म, नॉमिनेट सॉरी एंट्री हुई थी इसकी, डायरेक्ट एंट्री थी ये, ऐसा कहीं कुछ था।
<laughs> अच्छा, नहीं नहीं नहीं।
खैर, कांस में तो गई, कान में गई ये फिल्म।
कांस में दूसरा, कांस में मार्केट में I am kalam था।
I am kalam था और ये भी नहीं गई कान में।
हाँ, इस नहीं, इसको भी दिखाए थे मार्केट में शायद।
दिखाया था ना, मार्केट में दिखाया था, हाँ, इसीलिए इसीलिए मैं कह रहा हूँ।
हाँ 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 हाँ।
तो मार्केट में एक एक बड़ा लोग कहते हैं कि बड़ा स्कैम होता है कि आ, अभी जीशान भी कह रहे थे आ, और एक नवाज़ के साथ मैंने interview किया था, वो भी कह रहे थे कि वहाँ जाके लोग फिल्म दिखा देते हैं और पैसे दे के और फिर यहाँ आके कहते हैं कि स्क्रीन किया।
That is true, which is why you see always say market में, मार्केट ही सी फिल्म फेस्टिवल्स का ना जो वैल्यू हमको समझना चाहिए, ज़्यादा तरीके ज़्यादा तरीके से लोगों को समझना। फेस्टिवल्स 1500 2000 फिल्म फेस्टिवल्स है, बट गिने चुने आप tier one, tier two, tier three festival जो है 15-20 को छोड़ देंगे तो बाकी फेस्टिवल मायने नहीं रखता।
हम्म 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 हम्म
आप आपकी फिल्म वेनिस में सिलेक्ट होती है तो आप, मैं कहूँगा बहुत बढ़िया फिल्म है।
हम्म, वेनिस में, टोरंटो में।
कांस होती है, टोरंटो, सनडेंस, ये एक जो हो होल होल फैलेसी है, कांस जाती है, ये हो होती है, ये एक एक तरीके से it's scam नहीं बोलूँ बोलेंगे, because देखिए एक पब्लिसिटी सबको चाहिए, ठीक है।
हम्म हम्म हम्म
अब इसको स्कैम because हाँ पैसे दे के वहाँ दिखाते हैं, थोड़ा मार्केट वैल्यू लेते हैं, उसको बेचते हैं।
हम्म
कोई भी अगर इंसान सिनेमा बनाया है उसको कोई ना कोई तरीके से मार्केट वैल्यू एक निकालना होता है।
हम्म हम्म हम्म
अब अभी वो उतना वैल्यूएबल नहीं है, आप बर्लिन या कांस में जाते हो, मैं बारह साल से फेस्टिवल जा रहा हूँ, ठीक है।
हम्म
ऑफिशियल सिलेक्शन जब तक नहीं हो उसका फ़ायदा नहीं है, बट किसी ना किसी तरीके से एक मीडिया वैल्यू हम निकालते हैं, ठीक है।
हाँ।
तो हालांकि हमको कभी ज़रूरत नहीं पड़ा क्योंकि मेरे मोस्ट ऑफ द फिल्म were funded film and I sold it, you know.
हाँ, हाँ, हाँ।
अब i am kalam मैंने बनाया, डिस्ट्रीब्यूट किया, नेटफ्लिक्स को दे दिया, तो उसको और क्या और वैल्यू निकालेंगे, जो फेस्टिवल जाना था चला गया।
हाँ। सही बात है, सही। चला गया।
बट नेवरदलेस चाहे कितना भी कहें, अगर एक फिल्म को कोई भी, हर फिल्म तो कान्स बर्लिन में सिलेक्ट नहीं होगा, you have to find a way to market it.
नहीं होता। हम्म।
और एक फिल्म जब बनती है, चाहे दो करोड़ में बने या दो सौ करोड़ में, शाहरुख को भी दस तरीका ढूंढना पड़ता है उसको पब्लिसिटी के लिए, क्या आर्ट हाउस फिल्म को नहीं ढूंढना है?
हम्म। बिल्कुल।
तो ये इस, इसको कोई अगर कहता है कि ये स्कैम होती है, स्कैम नहीं है।
हाँ, हाँ।
You find a way to promote your film.
हम्म।
हाँ, दूसरे इंसान को देखना चाहिए, तुमको नहीं समझ में आता है, वो बोल रहा है कि कांस की मार्सेदू में दिखाया, which is a market, simple, understand, you pay and you show the film.
हम्म। हाँ, हाँ। जैसे ये ना वही लोग, मतलब वो लोग ये नहीं कहते स्कैम है, जैसे आप ये बता रहे हैं कि मार्केट में दिखाएगा, वो सिर्फ ये कहते हैं कि कान में हमारी फिल्म स्क्रीन हुई, चूंकि इतना आम लोगों को इतना पता नहीं था, उनको तो है कि अरे कान में चली गई, फेस्टिवल में चली गई।
नहीं,
तो ये तो हाँ, ये आपने बड़ी मार्केट की बात कही कि कहीं ना कहीं तो आपको मार्केट करना ही है फिल्म, और वहाँ पे तो पूरा वर्ल्ड होता है एक तरह से, फिल्म पैटर्निटी पूरे होती है।
एग्जैक्टली, बिकॉज वो इंसान वहीं पे फिल्म मेकर जाता है, क्रिएटर जाता है वहाँ पे, ताकि मार्केट में चार और लोग देखें।
हम्म।
कोई एक सेक्टर में कोई खरीद लिया, हमने जैसे हम i am kalam में छोटे छोटे लग्जमबर्ग, यू नो, छोटे अफ्रीकन कंट्री, ऐसे छोटे छोटे कंट्री से कहीं से हज़ार डॉलर, दो हज़ार डॉलर ऐसे करके बेचे हैं फिर।
खरीद हाँ। अच्छा।
तो अभी वो थोड़ा सा डिजिटल वर्ल्ड के वजह से मार्केट बदल गई है अभी, बट यू नो अर्ली 2000 से 2011-12 में तो it's a whole different market.
हाँ, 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 हाँ। हाँ, हाँ। kadvi hawa, Sanjay Mishra हैं इसमें, तो उनसे जब आपने स्क्रिप्ट उनको उनके साथ साझा की थी तो क्या उनका क्या रिएक्शन था, उनसे क्या बातचीत थी और उनके रोल के लिए आपने क्या ब्रीफ किया था उनको?
वो, वो सिंपल, देखिए जब स्क्रिप्ट अच्छा होता है ना, वो एक बल में छक्का वाली बात है।
हाँ। अच्छा।
मैं संजय भाई के पास गया, मैंने बोला कहानी ये है, डेट ये है, पैसे नहीं है।
हाँ। हाँ। हाँ।
कहानी सुना, कहानी सुने, डेट बता, एडजस्ट कर लूँगा, चलो शूट करते हैं।
हाँ। हाँ।
बिकॉज जब आपकी स्क्रिप्ट बेहतरीन है और वो जानते हैं कि आप अच्छे फिल्में बनाए हैं, कोई भी एक्टर ना आराम से उस चीज़ को हाँ करता है, चाहे पैसे कम मिल जाए।
हाँ। हम्म, हम्म। हम्म,
बिकॉज एक एक्टर के लिए भी क्या है, उनकी किरदार बढ़िया है और बढ़िया।
हम्म।
और संजय भाई की परफॉर्मेंस kadvi hawa में मैं खुद बना के अपनी ही तारीफ करूंगा यहाँ पे भी, क्योंकि इतने कमाल की परफॉर्मेंस मैं आज तक मैं अपनी फिल्म बनाया हूँ और खुद ही मैं चार बार देख सकता हूँ।
बहुत। हाँ। नहीं, वाकई में बहुत, बहुत कमाल, बहुत कमाल।
It's about that performance, that artist. रणबीर और संजय भाई ऐसे खड़ा हो गए, और आपको क्या चाहिए डायरेक्टर के लिए?
हाँ, हाँ। हाँ, हाँ, हाँ। सही बात।
It's a blessing.
रणबीर के साथ क्या था वो, उनके साथ भी ऐसा ही था उन्होंने?
Same to same, same to same. उन्होंने उसके बाद तब शूट से पहले भी दोनों बैठ के काफ़ी समय दिए, कैरेक्टर को समझे मेरे उसमें, और मैंने उसको by the way Kodak sixteen M M में शूट किया हूँ।
अच्छा।
वो प्रॉब्ली उसके बाद पता नहीं लोग किए हैं कि नहीं।
हाँ, हाँ।
बहुत मुश्किल था because reel लाना, प्रोसेस करना, सब करना बड़ा मुश्किल था।
हम्म, हम्म,
तो आ, kadvi hawa के लिए उसमें एक सीन है टुवर्ड्स द एंड, जब गुनू आके बोलता है कि सॉरी मेरे को कैसे भी बता बोल के, वो मेरा सिंगल शॉट सीन है और डिजिटल में आप कर सकते हो, रोल ख़त्म हो जाती है।
हम्म, हम्म, हाँ। अच्छा। हाँ। हाँ।
वो गुनू आता है, उसके बाद उसके पीछे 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 जाके सिंगल टेक दोनों ने, मतलब मैंने उसको तीन दिन प्रैक्टिस किया उस सीन को।
अच्छा।
तीन दिन रिहर्स करने के बाद चौथे दिन उसको हमने पूरा दिन, मतलब ऑलमोस्ट चार दिन लगा एक सीन रिहर्स करने के लिए।
हाँ।
उसके बाद वो सीन शूट किए थे।
तो डिजिटल में क्यों नहीं शूट किया था?
मुझे वो जो बीहड़ की एक ग्रेन और कलर ना मुझे चाहिए था, और वो दिखता है सिनेमा में।
अच्छा, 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 ओके। हाँ, वो दिखता है। आ, अब तो हाँ ठीक है। आ, आप जैसे अभी बात कर रहे थे मार्केटिंग वाली बात कर रहे थे और अम, Sanjay Mishra ने बोला कि कोई भी एक्टर के पास आप जाते हैं अगर कहानी अच्छी होती तो वो हाँ करता है। तो कभी आपने ये नहीं सोचा कि आप इतनी अच्छी फिल्में बना रहे हैं, इन्हें और लार्जर ऑडियंस तक पहुंचाने के लिए किसी बड़े एक्टर से या किसी बड़े स्टार से मिले कि भाई आप हमारी फिल्म में काम करिए, या किसी से मिले हों उसने मना किया हो, या फिर उसको लगा हो कि यार मेरे लायक फिल्म नहीं है, ऐसा हुआ कभी?
ऐसा तो हुआ नहीं कभी। हाँ, क्या होते बड़े एक्टर होते हैं तो आपकी पब्लिसिटी और थोड़ा सा नेटवर्किंग चार, मतलब पब्लिसिटी बेटर हो जाती है।
हाँ, इसीलिए।
बट द सेम टाइम मैं वो फिल्में करूँ जिससे मेरे को मेरे कहानी के साथ जो एक्टर फिट बैठता है, मैं उसी के पास जाता हूँ।
हम्म। हम्म, हम्म,
मैं ऐसे कोई बड़े एक्टर के पास गया नहीं, ना हो ना भी बोले मेरे को, ठीक है, बिकॉज मुझे लगता नहीं था कि मैं किसी दूसरे एक्टर को अप्रोच कर सकता हूँ।
हम्म, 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 हम्म,
सिमिलरली जेंगाबुरु में भी आप मुकेश छाबरा ने कास्टिंग की है, मतलब इतने परफेक्ट कास्टिंग कि मैंने एक भी कास्टिंग के ऊपर सवाल नहीं उठा पाया।
हम्म, हम्म, हम्म। अच्छा, ये अ, मान लीजिए ये आपकी फिल्में तीन चार फिल्में, तो फ़ोन तो आता होगा ना किसी ब- बड़े एक्टर या फिर बड़े मान लीजिए नसीर का या किसी का जैसे?
ये कई दफ़ा I am kalam के बाद भी हुआ था, kadvi hawa के बाद भी हुआ था कि <laughs> कई लोग फ़ोन करते हैं कि कुछ बढ़िया फिल्म हो तो बात करते हैं बोल के।
अच्छा, किसका किसका फ़ोन आया? ज, जैसे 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 अच्छा।
<laughs> वो तो maybe people not be comfortable to hear.
अच्छा अच्छा, नहीं तारीफ अगर आपकी किसी ने की हो, ज़रूरी नहीं काम करने की।
नहीं, आई मीन नहीं नहीं, ऐसे स्क्रिप्ट के लिए बात हुई थी।
दो दो तीन एक्ट्रेस पे और मैं बात करूंगा। राधिका आप्टे के साथ आपने काम किया है, वो कैसे कैसी हैं सेट पे, क्या करती हैं, या Sanjay Mishra भी क्या करते हैं सेट पे, बात नहीं।
देखिए ये लोग, देखिए राधिका आप्टे वो डायरेक्टर एक्टर है।
अच्छा।
राधिका को आप, आप कैसे भी लेवल की सीन दे सकते हैं और वो डायरेक्टर एक्टर इसलिए बोलूँगा कि आपको इतना इन्वेस्टमेंट करना नहीं पड़ता।
हम्म,
आप अगर करेक्ट फॉर्म में कहानी बता पाते हैं, किरदार बता पाते हैं, तो वो आपको स्क्रीन को जमा देते हैं।
हाँ हाँ। अच्छा अच्छा।
सिंपल सी बात है। जैसे kadvi hawa के लिए संजय भाई को बहुत मेहनत करनी पड़ी, बिकॉज़ वो कैरेक्टर ऐसी थी, पूरा अलग दुनिया में।
हाँ। अच्छा। हाँ।
जब वो वहाँ गए भी, वो खुद मना कर रहे थे मैं होटल में नहीं रुकूंगा, होटल में रहूँगा तो मेरा कैरेक्टर नहीं बन पाएगा।
अच्छा। ओ,
वो ज़्यादातर गांव में जाके रुकते थे, उनके आधा दिन काम नहीं है तो गांव में वैसे ही रुकते थे।
अच्छा।
तो ये एक्टर्स की क्या है, वो जब अडॉप्ट कर लेते हैं ना, आपको ऑटोमेटिकली वो कलर्स दिखती है कैरेक्टर में।
ओके। हाँ। हाँ हाँ हाँ। अच्छा। और सॉरी, saurabh shukla के साथ भी आपने काम किया है उनका?
हाँ, सौरभ तो मज़ेदार, सबसे <laughs> मज़ेदार इंसान है। उनके साथ और एक लेवल का और मज़ा आता है कि, कि वो स्क्रिप्ट में नुआंसेस से वे बहुत बढ़िया काम करते हैं।
हाँ।
अब एक सीन समझाते हैं, उसके बाद बैठ के ना स्क्रिप्ट नुआंसेस बहुत बढ़िया काम करते हैं।
हाँ।
तो इसलिए कौन कितना पानी में देखेंगे ना, तो व्हाट वाज रिटन एक्चुअली उससे काफ़ी हम डेवलप कर पाए सौरभ के साथ, because वो राइटर राइटर हैं।
हम्म। वो खुद ही खुद भी एक राइटर है। हाँ, हाँ। आप जब अ, मान लीजिए आजकल रीजनल फिल्में जनता बहुत पसंद कर रही है, दो तीन सवाल और फिर हम ख़त्म करेंगे। रीजनल फिल्में जनता बहुत पसंद कर रही है। उड़ीसा की एक फिल्म आई थी daman, उसको बहुत बहुत मतलब सेलिब्रेट किया गया, हम लोगों ने भी इंटरव्यू किया था उसकी कास्ट का, डायरेक्टर का। क्या हो रहा है अभी उड़िया इंडस्ट्री में उस फिल्म के पहले और उस फिल्म के बाद, क्या कुछ बदलाव आया है या फिर?
नहीं, काफ़ी you know Odia odia cinema एक टू सर्टन एक्सटेंट एक एक तरीके से एक स्लो वक्त आया था, बट daman बोल के नहीं, उस समय पे प्रतीक्षा आया था और एक वेब सीरीज आया था गैंग्स ऑफ पुरी बोल के।
अच्छा। हाँ हाँ। गैंग्स ऑफ पुरी, हाँ।
वो बहुत खूबसूरत का मतलब जो नए जनरेशन की बच्चे हैं वो इतने नए स्टाइल में नए तरीके से सिनेमा बना रहे हैं।
हम्म हम्म
So I think it is coming back.
hmm, हाँ जी।
So these are few best of the films recent time.
हाँ हाँ
तो I think Odia industry is now suddenly you see your change you know.
हाँ हाँ हाँ। तो daman के बाद थोड़ा और ज़्यादा लोग देख रहे हैं, है ना?
Definitely definitely लोग रिस्क ले रहे हैं, बना रहे हैं।
हाँ। daman की कहानी भी थोड़ा वैसी थी। भ- चलिए खैर उस पर फिर बात करेंगे, समय की कमी है, वही वही इशू है। जब आप बड़े हो रहे थे तो कैसी फिल्में देखी आपने, क्या सिनेमा देखा कि आज इस गाड़ी गाड़ी आपकी जो यहाँ तक पहुंची?
देखिए, गांव में तो जब टीवी आया था, वही जो संडे बारह एक बजे वाली जो एक आर्ट हाउस सिनेमा देखते थे और जब ज़्यादातर उड़िया सिनेमा मिलता था।
अच्छा। हाँ हाँ।
उसके बाद शुरू हुआ रात को नौ बजे जो हिंदी आर्ट हाउस सिनेमा। तो generally I grew up watching those kind of film.
हाँ हाँ। हाँ
उसके बाद जब सोनपुर गया, कॉलेज गया, वहाँ पे जाके शायद मेरा पहला फिल्म था आज का अर्जुन अमिताभ बच्चन का, तो थिएटर में वो पहला सिनेमा था, तो तब जाके ऐसे बड़े सिनेमा देख पाए।
हाँ हाँ। अच्छा, अच्छा, अच्छा। अच्छा।
तो मेरे को सिनेमा इतना इन्फ्लुएंस नहीं किया जितना स्टोरीज, बुक्स।
अच्छा।
तो मैंने बहुत अर्ली चाइल्डहुड में ही पढ़ाई कम करता था और मेरे भाइयों जो किताब लेके आते थे, एक इंग्लिश में मास्टर करते थे जीएम कॉलेज में, तो सारे लेनिन और मार्क्स की किताब, शेक्सपियर की किताब लेके आता था, मैं वही पढ़ता था।
हम्म। अच्छा। ओ।
वो मेरे लिए वही कहानी, वही सिनेमा था।
अच्छा, अच्छा। नहीं तो जो आर्ट हाउस फिल्में देख रहे थे उनमें कुछ मेमोरी में जो रह गई हों जो फिल्में उस समय?
यस, बाग बहादुर,
अच्छा, अच्छा, अच्छा।
हमारे एक उड़िया फिल्म है आदि मीमांसा, माया मेरिगा।
अच्छा। हाँ, हाँ।
तो I mean literally for me cinema मतलब वही। और उस समय पे इतने रोमांचक लगता था एक एक फ्रेम देख के।
आप जब बता रहे हैं ना तो आपके चेहरे पे जो रोमांच खिल रहा है ना वो।
और यार नहीं, वो जाती नहीं है। आदि मीमांसा में ऐसे ही छोटी सी इंटरेस्टिंग सीन थी और मैं उस समय पे मैं हम कल्पना भी नहीं कर पाते थे कि ये हमारी कहानी लेके कैसे ऐसे टीवी में आ सकता है बोल के।
हाँ। हाँ।
दो घर में झगड़ा होता था, एक घर मछली खाते हैं, एक दूसरे नहीं खाते, तो उनकी पानी आता तो उसको लेके झगड़ा होता था कि नॉनवेज वाटर हमारे घर में क्यों आता है।
हाँ। हाँ, हाँ। ओ।
और वो इतने मतलब वो फिल्म जब भी आए उसके बाद दूरदर्शन को ऐसे कुछ फिल्में होती है और रिपीट होती थी, जैसे आया तो कोई अपने जगह से नहीं हिलेगा, सबकी मतलब 25-30 जने एक टीवी में बैठ के देख रहे हैं।
हाँ। हाँ। अब लास्ट सवाल मेरा कि आगे कौन-कौन से प्रोजेक्ट आने वाले हैं इसके अलावा जो अभी आपका आ रहा है, और दो तीन फिल्में जैसे आपने अभी एक बताई, अ, दो आदि मीमांसा बताई या फिर, अ, दूसरी फिल्में बताई, ओडिया की दो अभी रिसेंट जो फिल्में आई हों वो रिकमेंड कर दीजिए, और दो CliFi जॉनर की फिल्में हमें बता दीजिए।
देखिए CliFi तो मैंने CliFi देखा नहीं और कहीं पे।
अच्छा।
To certain extent there was a Norwegian series में याद नहीं आ रहा है, नॉर्वेजियन सीरीज कॉल्ड, समझ, एक नॉर्वेजियन सीरीज देखा था जो क्लीन एनर्जी के ऊपर था, बेसिकली गैस की whole transport with Russia all that fight के ऊपर था।
अच्छा। हम्म, हम्म।
बाकी एक तरीके से देखा जाए तो डॉक्यूमेंट्रीज देखे हैं, but not fictional thing to be very honest.
अच्छा, अच्छा।
अभी ये 2018 जो है केरला का जो फ्लड फिल्म है जो सोनी लिव पे है, you can say that as a environmental fiction और CliFi बोल सकते हैं।
हाँ, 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 हाँ। Okay, okay.
जहाँ तक उड़िया सिनेमा का है, उड़िया सिनेमा रिसेंट टाइम में ना, एक्सेप्ट ये daman, प्रतीक्षा, तीन चार फिल्म के अलावा खास कुछ हुआ नहीं है।
हाँ, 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 हाँ।
बट पुरानी एक दो फिल्में जो मैं रेकमेंड कर सकता हूँ, शेष श्रावण है, which is one of my favourite film, Hakim Babu है।
अच्छा। हाँ, हाँ। अच्छा। अच्छा। हाँ।
तो वो कहानी, और वो कहानियाँ ऐसे कहानियाँ कि आज भी बनाएंगे तो those are like masterpieces.
हाँ। अच्छा।
तो फ़िलहाल समय की कमी है, मैं बहुत बहुत बात करना चाहता था, बहुत टेक्निकल और पहलुओं को समझना चाहता था अनिल जी से, लेकिन आ, कोई बात नहीं, फिर मिलेंगे हम लोग। और 9 अगस्त को The Jengaburu Curse आ रही है, आप लोग देखिए Sony Liv पर और हमें बताइएगा, हम नील जी को बताएंगे या फिर से बातचीत करेंगे। शुक्रिया।